हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम सीखेंगे एंड्रॉयड टीवी में, यानी अपने टीवी में कोई सा भी टीवी हो उसमें कास्टिंग कैसे करें, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपका टीवी कास्टिंग सपोर्ट करना चाहिए, यानी उसमें कास्ट होना चाहिए। तो हमारा टीवी स्मार्ट टीवी है, उसमें कास्ट सपोर्ट करता है। आपको अब यहाँ पे इसके डैशबोर्ड पे आना है, यानी ये वाला जो डैशबोर्ड होता है मेन डैशबोर्ड, आपको यहाँ पे आना है। पहले आपको इसमें थोड़ी सेटिंग करनी है, फिर आपको अपने मोबाइल में यूज़ करना है। तो फिलहाल हम मोबाइल साइड में रख देते हैं ताकि आपको बाद में समझा सकें। देखिए ये रहा मेरा रिमोट, आपका थोड़ा अलग हो सकता है। ये वाला बटन है इस वाले पेज पे आने के लिए, आपके में अलग हो सकता है। इस वाले बटन से प्रेस करके हम इससे बाहर जा सकते हैं और इस वाले बटन को भी प्रेस करके हम इसके अंदर आ सकते हैं। तो हम इसके ऊपर आ गए हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आप इन बटन्स का यूज़ करें, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप साइड करें और यहाँ पे आप ढूंढें कास्ट। ये आपको जो ये वाला आइकन दिखाई दे रहा है, यानी कि ये वाला आइकन, आपको कुछ ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। ये कुछ ऐसा आइकन आ जाता है और ऐसा ही आपके फ़ोन में भी आता होगा। मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे दिखा रहा है, देखिए टीवी में हम इसे ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद अब यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन को चालू कर देना है, यानी ओपन कर देना है। बीच वाले बटन से ओके कर दीजिए इसको। ये वाला ऑप्शन आएगा वेटिंग टू फॉर कास्टिंग या waiting for kind link kind link connection. आपको लाइनिंग दिख रही होगी टीवी पे, तो उसको थोड़ा इग्नोर करिए। आपको आपके फ़ोन में आना है, यहाँ पे कास्ट दिखाई देगा, इसे चालू करिए। चालू करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे कास्ट या कास्टिंग, इस पर टच करें और अपना टीवी सिलेक्ट करें। मेरा है स्मार्ट टीवी, सैमसंग भी आ रहा है। मैं स्मार्ट टीवी पर टच करता हूँ, ये आ चुका है। थोड़ा सा वेट करिए, यहाँ पे यहाँ पे ये कनेक्ट हो रहा है, waiting for kind link network कह रहा है। तो आप देख सकते हैं फ़ोन की स्क्रीन इस पर आ चुकी है, आप देख पा रहे होंगे। कैमरे की वजह से टीवी की स्क्रीन पर लाइनिंग दिखाई दे रही है, पर हमारे टीवी की स्क्रीन एकदम बढ़िया है। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और अपने मोबाइल की स्क्रीन को टीवी से देखें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा।